हेलो नमस्कार सभी को, कैसे हो आप सभी। हरियाणा सिटी की तरफ से एक और बड़ी भर्ती भी Sub Inspector और Inspector के पद के ऊपर। क्वालिफिकेशन की अगर बात करें, आपके पास प्लस टू डिप्लोमा या ग्रेजुएशन हो, आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो। मेल और फीमेल दोनों इसको अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया आपकी ऑनलाइन रहेगी। टोटल वैकेंसी की अगर बात करें, सात सौ छप्पन पद आपके रहने वाले हैं। कंप्लीट वीडियो के माध्यम से जानेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें, ताकि किसी भी प्रकार की अपडेट हो सबसे पहले आपको चैनल पर प्रोवाइड करवाई जाती है। तो यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए एक एक करके सभी भर्ती की अपडेट को जान लेते हैं। जैसे कि अगर बात करें सबसे पहले आपके रजिस्ट्रार्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी डिपार्टमेंट के अंदर Inspector के पद भी लेवल भी बहुत बढ़िया भी लेवल सिक्स के तहत आपको ये सैलरी दी जाएगी। अगर टोटल वैकेंसी की बात करें तो टोटल इसके अंदर थर्टी सिक्स वैकेंसी हो जाती है और दो और दो चार और ऐड करके टोटल वैकेंसी इसके अंदर चालीस हो जाती है। जो जो ये टोटल चार वैकेंसी आपकी पीडब्ल्यूडी की हो जाएगी। अगर बात करें सबसे पहले जनरल की, आपकी पच्चीस वैकेंसी रहने वाली है। इसी प्रकार एससी की चार और बीसीए की दो, बीसीबी की कोई वैकेंसी नहीं है यहाँ पर, और ईडब्ल्यूएस की दो वैकेंसी है और ईएसएम जनरल की। इस प्रकार आप ये पूरा डाटा है वो चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट पर हम बात कर लेते हैं और इसी की क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो इसकी क्वालिफिकेशन आपकी हो जाएगी। तो आपके पास अगर ग्रेजुएशन है, graduation of recognise university having equivalent qualification with knowledge of Hindi matric standard, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन है और साथ के अंदर इसके अंदर यहाँ पर साफ साफ बोल दिया preference will be given to graduate in, यानी कि आपने ग्रेजुएशन इकोनॉमिक्स या फिर कॉमर्स या फिर एग्रीकल्चर से की हो, या फिर आपके पास holding higher diploma in cooperation या फिर जूनियर पर्सनल डिप्लोमा है, तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पर बता दें फूड सप्लाई डिपार्टमेंट के अंदर आपकी वैकेंसी आई है, Inspector के पद होंगे। लेवल सिक्स के तहत इसके अंदर आपकी सैलरी दी जाएगी भी। टोटल वैकेंसी की अगर बात करें तो टोटल वैकेंसी इसके अंदर भी अड़तीस दो चालीस आपकी वैकेंसी रहने वाली है। चौदह जनरल की वैकेंसी रहेगी, सात एससी की, बीसीए की छः और बीसीबी की दो, ईडब्ल्यूएस की तीन, ईएसएम जनरल की दो, ईएसएम एससी की एक और ईएसएम बीसी की एक। इस प्रकार ये पूरा डाटा चेकआउट कर सकते हो। अगर इसी की क्वालिफिकेशन की हम बात करें, किसी भी स्ट्रीम से आपने डिग्री हो आपके पास, चाहे आप बीए आर्ट्स से की हो या कॉमर्स से या फिर किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड की हो, तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पर हम बात कर लेते हैं, यहीं पर एक और आपकी बड़ी भर्ती टैक्स एंड Inspector के पद। अभी टैक्स एंड Inspector के पद यहाँ पर अगर टोटल वैकेंसी की हम बात करें तो एक सौ पचपन और चार एक सौ उनहत्तर आपके एक सौ उनसठ वन फिफ्टी नाइन आपकी वैकेंसी हो जाएगी। जनरल की वैकेंसी की बात करें फिफ्टी फोर, एससी की ट्वेंटी नाइन, बीसीए की ट्वेंटी टू। इस प्रकार आप ये पूरा का पूरा डाटा है वो चेकआउट कर सकते हो। अगर इसी की क्वालिफिकेशन की हम बात करें, अगर आपके पास ग्रेजुएशन है, ग्रेजुएट फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और मस्ट have passed equivalent examination, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन है तो भी आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट पर हम बात कर लेते हैं Sub Inspector के पद भी बहुत बड़ी भर्ती Sub Inspector के पद डिपार्टमेंट की अगर बात करें, रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी लेवल टू के तहत ये आपकी सैलरी रहेगी। अगर टोटल वैकेंसी की बात करें तो टोटल वैकेंसी आपकी चार सौ तीस और पीडब्ल्यूडी की भी डिमांड आ रही थी आपकी, तो पीडब्ल्यूडी के अंदर आपकी बत्तीस वैकेंसी रहने वाली है भी अलग अलग ग्यारह, दस, सात और चार इस प्रकार करके। जनरल की अगर बात करें इसके अंदर वन फिफ्टी नाइन वैकेंसी रहने वाली है। अगर बात करें एससी की सतहत्तर वैकेंसी रहने वाली है, बीसी ए की साठ वैकेंसी। इस प्रकार ये पूरा डाटा आप चेकआउट कर सकते हो। अगर इसी भर्ती की हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसकी क्वालिफिकेशन आपकी हो जाएगी, यहाँ पर साफ साफ लिख रखा है देखो, जैसे कि plus two from recognised board university है, वो भी आपके पास प्लस टू हो तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो। और साथ के अंदर यहाँ पर प्रेफरेंस किसको दी जाएगी, preference will be given to a candidate who passed the diploma, यानी कि अगर आपके पास कोऑपरेटिव मैनेजमेंट का डिप्लोमा है किसी भी कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूट या सेंटर से तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। बाकी इसके अंदर प्लस टू मांग रखी है, क्वालिफिकेशन आपकी प्लस टू रहने वाली है। तो टोटल वैकेंसी आपको बता दी भी 756 आपकी ये वैकेंसी रहने वाली है। क्वालिफिकेशन आपकी प्लस टू ग्रेजुएशन डिप्लोमा आपके पास है तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो। बाकी अगर जिसका सीईटी एग्जाम क्वालिफाइड है तो वो इस भर्ती के लिए एलिजिबल है। ये इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो आप सभी तक शेयर करनी थी। किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जानकारी के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और Haryana CET test series channel पर आपकी हरियाणा सीईटी से जुड़ी टेस्ट सीरीज भी वो भी शुरू हो चुकी है। इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो आप सभी तक शेयर करनी थी। किसी भी प्रकार की और भर्ती से रिलेटेड जानकारी के लिए आप, आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर देना, आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूं आप सभी का दिन शुभ हो।